नमस्कार दोस्तों, मेरा channel education and basic information channel में आप सब लोग को हार्दिक स्वागत है। आज की मेरा वीडियो की टॉपिक है how many days CCTV recording in a DVR. मतलब उससे पहले हमने CCTV रिलेटेड एक वीडियो बनाया था, उसमें लिखा था मैंने CCTV recording कितना दिन तक रहता है। तो इस वीडियो में मेरे जो यूजर्स है, मेरा जो व्यूअर्स है, बहुत सारे मतलब सवाल मेरे को दिया है कि सर जी ऑफिस में कितना दिन CCTV recording रहता है, सर जी होटल में कितना दिन रहता है, सर जी फैक्ट्री में कितना दिन रहता है। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक डीपली वीडियो बनाऊं और आपको मैं अच्छी तरह से समझा दूं कि CCTV recording किस किस बातों पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, तब एक CCTV recording का उसका स्टोरेज कितना दिन तक रहता है वो हमें पता लगा सकते हैं। तो इस वीडियो के ज़रिए हम आपको बिल्कुल लास्ट तक डीपली बताएंगे उसमें कौन कौन सा बातों पे रिकॉर्डिंग में ध्यान रखा जाता है। और लास्ट में हमको आपको मैं एक वेबसाइट बताऊंगा जिसके द्वारा आप खुद ही वहाँ पे जाके कितना दिन तक CCTV recording मतलब एक साइड में आपके अकॉर्डिंगली कैमरा या आप अकॉर्डिंगली डीवीआर एनवीआर अकॉर्डिंगली आप खुद मतलब उसका कितना दिन CCTV camera recording रहता है वो आप आसानी से निकाल पाओगे। आइए चलते हैं, मैंने बताया पांच बातों पे सबसे ज़्यादा ध्यान दे देना पड़ता है कितना दिन तक CCTV recording रहता है। तो पहला पॉइंट हमने लिखा रखा है कैमरा कितना मेगापिक्सल है। देखो CCTV recording कितना दिन तक रहता है उसका खास असर पड़ता है क्या है कि कैमरा कितना मेगापिक्सल है। तो हमने क्या है, आपने सुना होगा four megapixel, five megapixel, three megapixel, two megapixel है। उसके मैंने कुछ डायग्राम या कुछ बना के रखा हूँ आपके लिए। सबसे पहले आपको मैंने बता देता हूँ, अभी अभी नया वर्जन आया है फोर के। फोर के जो भी कैमरा की जो मेगापिक्सल होता है फोर के, उसमें क्या है कि इसका जो फ्रेम साइज होता है आपको बताता हूँ तीन हज़ार आठ सौ चालीस इंटू इक्कीस साठ, ठीक है। और जो पाँच मेगापिक्सल की जो कैमरा होता है उसका जो फ्रेम रेट होता है थोड़ा कम होता है। ये देखो पच्चीस साठ या उन्नीस बीस, ठीक है। और अभी क्या है फोर एम पी यानी फोर मेगापिक्सल, उसका जो फ्रेम रेट होता है वो थोड़ा कम है। क्या है पच्चीस और साठ, चौदह और चालीस। अभी लास्ट हमने जो भी यूट्यूब में या कोई भी वीडियो बनाते हैं फेसबुक, उसमें इसमें कितना में एक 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 हज़ार अस्सी, ठीक है, अस्सी पी पिक्सल में बनाते हैं तो उसका फ्रेम रेट है उन्नीस बीस इंटू दस चालीस। तो इसके क्या होता है देखो इसका मेगापिक्सल कितना मेगापिक्सल के है उस कैमरा की मतलब कितना मेगापिक्सल है उसके ऊपर भी रिकॉर्डिंग का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। तो ज़्यादा हाई क्वालिटी वो मेगापिक्सल होगा, हाई क्वालिटी का कैमरा होगा, उसका स्टोरेज और ज़्यादा बढ़ना बढ़ जाएगा। उसका क्या है, स्टोरेज और ज़्यादा क्या होता है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। आपको मैं बता रहता हूँ, आपको हर किसी को पता होगा। और दूसरा आपको साठ के जरिए आपको बता रहा हूँ, three mega three point three mega pixel उसकी जो मैक्सिमम पिन साइज कितना होता है, मैंने प्री जो पिन है उसकी साइज बता रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया फ्रेम साइज, ये पिन साइज है। इसका जो three three point three mega pixel यानी थ्री मेगापिक्सल का जो इंच में हम बता रहा हूँ, इसका मैक्सिमम प्रिंट प्राइस होता है एट इंटू टेन। और फोर मेगापिक्सल का मैक्सिमम प्रिंट साइज कितना होता है, ग्यारह इंटू चौदह। तो कोई इसको इंच में बताया हूँ। और जो फाइव मेगापिक्सल का होता है वो बारह इंटू सोलह होता है, वो क्या होता है मैक्सिमम प्रिंट साइज। और चौथे नंबर में क्या है, सिक्स पॉइंट थ्री का जो मेगापिक्सल का आता है उसका जो क्या बोलता है मैक्सिमम प्रिंट साइज होता है चौदह इंटू बीस। आई होप आपको इस वीडियो के ज़रिए ये पता लग गया होगा कि सबसे पहले किस में डिपेंड करता है, आपकी कैमरा कितना मेगापिक्सल है। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। आप, आप ये दो साठ के ज़रिए, और आप मेरे चैनल में आप नए हो तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए और अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं ऐसा कोई भी वीडियो बनाऊं आपके वहाँ नोटिफिकेशन आ जाए। अभी नेक्स्ट दूसरे नंबर में क्या है, स्टोर कैपेसिटी। देखो CCTV का जो भी होता है क्या होता है, उसकी जो रिकॉर्डिंग है उसको रिकॉर्डिंग रखने के लिए एक स्टोरेज चाहिए, उसको क्या बोलता है D V R N V R में रहता है। पहले क्या रहता था, जी बी रहता था। सबसे पहले हमने क्या आता था, जो स्टोरेज होता है कोई भी मेमोरी हो, फ़ोन हो, CCTV, तो क्या होता है जीबी में आता है, फिर टीबी में आता है, गीगाबाइट, टेराबाइट। अभी फिर क्या, फिर अभी नया लेटेस्ट वर्जन में क्या आ गया है, एच डी डी आ गया है। उसके बाद क्या हो गया, अभी और लेटेस्ट वर्जन में आया एस एस डी। अभी फॉर्म होता है हार्ड डिस्क, डिस्क, ठीक है, और डी का मतलब डिवाइस, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, एच डी डी का मतलब होता है hard disk device. S S D का फुल फॉर्म हम बता देते हैं। पहला एस से आता है सॉलिड, ठीक है, दूसरा एस से आता है स्टेट, और डी क्या आता है डिवाइस।
ठीक है। इसका मतलब सबको पता हो गया होगा, एस एस डी का मतलब होता है सॉलिड स्टेट डिवाइस और एच डी डी का मतलब होता है हार्ड डिस्क डिवाइस। अभी हम नेक्स्ट चलते हैं, तीसरे नंबर में चलता हूँ। इसका तीसरा नंबर CCTV recording का ऊपर जो डिपेंड करता है वो है कि क्या है, रेजोल्यूशन और बीट रेट। आपने सुना होगा आजकल हर कोई बोलता है फोर के वीडियो, ठीक है, फुल एच डी वीडियो। इसकी जो बीट रेट होता है, जो रेवोल्यूशन होता है, उसके मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको मैं समझा देता हूँ। जैसे क्या है कि फुल एच डी का जो वीडियो है, उसका जो फुल एच डी में जो भी आप वीडियो बनाओगे उसका क्या होता है, रिकॉर्डिंग हो रहा है फुल एच डी में। जैसे कोई भी, कोई भी वीडियो आप फुल एच डी में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, तो इसका जो वीडियो रिकॉर्डिंग सिस्टम है उसमें कितना में चलेगा, इसमें क्या में चलेगा, पैंतीस एम बी पी एच, ठीक है, टू पचपन एम बी पी एच, ठीक है। उसका क्या होता है, कोई भी आप फुल एच डी में वीडियो बना रहे हो, उसकी जो फ्रेम रेट होगा, उसके जो रिकॉर्डिंग में जो वीडियो बनेगा पैंतीस एम बी पी एस और पचपन एम बी पी एस। आपको ये सवाल आ गया होगा एम बी पी एस क्या होता है, ठीक है। एम बी पी एस का फुल फॉर्म हम लिख देता हूँ इसमें। एम का मतलब होता है मेगा, बी का मतलब होता है बाइट्स, ठीक है, पी का मतलब होता है पार, एस का मतलब होता है सेकेंड, सेकेंड, ठीक है, S C O second, S C O U N D second, ठीक है। आप, आपको इसके क्या है, आप कभी भी कंफ्यूज मत होना, कोई भी फुल एच डी वीडियो बना रहे हो आप तो उसमें जो वीडियो रिकॉर्डिंग चल रहा है वो कितने में चल रहा है, पैंतीस एम बी पी एस टू पचपन M B P S. M B P S का मतलब होता है मेगा बिट्स, ठीक है, पर सेकेंड। तो इसका वीडियो का रिकॉर्डिंग का क्या बिट्स के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो ये क्या है कि ये जैसे एक मिनट में, एक मिनट में, ये एक मिनट में क्या है, सौ एम बी, एम बी, ठीक है। इसमें क्या है, एक मिनट में इसमें सौ एम बी का एक मिनट का वीडियो होगा, तो इसका जैसे वीडियो ख़त्म हो जाएगा सौ एम बी डाउनलोड हो जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो के एग्जाम्पल के जरिए आपको पता हो गया होगा। अभी हम नेक्स्ट आपको दूसरे एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता देता हूँ, इसको ज़्यादा मत देता हूँ, ठीक है, आपको जैसे याद रखने के लिए। दूसरा आप मैंने बोला अभी लेटेस्ट वर्जन आया है फोर के, आपने सुना होगा कि फोर के वीडियो, फोर के वीडियो में जो रेजोल्यूशन और बीट रेट होता है उस पर सबसे ज़्यादा हाई होता है। जैसे इसका क्या होता है, ये अस्सी कोई भी वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है तो अस्सी M B P S to कितना में होता है, सौ M B P S. हमने बता दिया है कोई भी फोर के वीडियो में आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो या बना रहे हो तो इसका क्या वीडियो रिकॉर्डिंग का फ्रेम रेट या उसका बीट रेट कितना रहेगा, अस्सी एम बी पी एस, मतलब क्या हो गया मेगा बीट, ठीक है, पर सेकेंड टू एक हज़ार मेगा बीट पर सेकेंड। उसके बाद आपको उसकी सिर्फ एक सेकेंड में, सिर्फ एक सेकेंड में उसको सौ एम बी इसमें क्या होगा, खर्च हो जाएगी आपकी। तो इसमें बहुत ज़्यादा क्या है, आपने फोर के कैमरा लगा दिया है, फोर ए फोर का क्या बीट रेट वाले कैमरा लगा दिया, आपको सिर्फ एक क्या है कि एक सेकेंड में आपको सौ एम बी चाहिए। क्या है, एक सेकेंड में आपको सौ एम बी चाहिए। तो इसका क्या है, रिकॉर्डिंग क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्टोरेज वाला चाहिए, ठीक है। उसमें टीबी कितना टीबी का चाहिए, एस एस डी का चाहिए, एच डी का चाहिए, तो इसके ऊपर भी रिकॉर्डिंग डिपेंड करता है। अभी नेक्स्ट हम अभी दूसरे तो बता देता हूँ। देखो चौथे नंबर में लिखा है वीडियो कंपोजिशन। वीडियो कंपोजिशन क्या होता है, वीडियो की जो फ्रेम रेट होता है, आप कितने फ्रेम रेट में बना रहे हो, आप फ्रेम रेट आप मेरे वीडियो के ये जो स्क्रीनशॉट ये इसमें भी आप देख के जाना, वीडियो की जो क्या होता है फ्रेम रेट होता है वो सबका अलग-अलग फ्रेम रेट होता है। जैसे आपने T thirty F F P S में भी आप बना सकते हो, साठ P P S P S भी बना सकते हो, और आपने दस एफ पी एस में भी वीडियो बना सकते हो। अभी आपने पूछा होगा ये इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है थर्टी का मतलब होता है आपको सबको पता है, एफ का मतलब होता है फ्रेम, पी का मतलब होता है पर, एस का मतलब होता है सेकंड, ठीक है। आपको याद आ गया होगा। देखो आपने कोई भी वीडियो छोटा कर देते हो, छोटा साइज की वीडियो बना सकते हो, बड़ा साइज की वीडियो बना सकते हो, उसकी जो फुटेज है आधा करके बना सकते हो। ये क्या है, वीडियो कंपोजिशन में आता है। तो इसमें क्या है कि थर्टी फ्रेम पर सेकेंड में भी आप बना सकते हो, सिक्सटी पर सेकेंड में भी बना सकते हो। इसमें क्या होगा, आपकी सेटिंग के ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसीलिए लास्ट हम पाँच, पाँच नंबर में जाते हैं, video motion recording and continuous recording dependent. देखो हमने बता देता हूँ वीडियो भी क्या है, वीडियो जो कैमरा है दो टाइप की आता है। देखो एक क्या होता है मोशन डिटेक्टर। देखो मैं बता देता हूँ जो कैमरा है ये motion, motion detection, detection camera, देखो आ, कोई कोई कैमरा क्या होता है कि मोशन डिटेक्टर कैमरा होता है, जिस जगह वो कैमरा लगाएगा उसके आसपास कोई भी एक्टिविटी होता है, कोई भी मोशन होता है, कोई भी हलचल होता है, तभी वो उस चीज़ को तुरंत वो क्या करेगा, केस करेगा और रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगा। जब तक उसमें उस कैमरा के आसपास कोई भी चीज़ नहीं रहेगा, स्थिर रहेगा, वो कैमरा ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। और कोई कोई भी कैमरा क्या है कि twenty four into seven hours क्या होता है, वो क्या चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, कॉन्टिन्यूसली रिकॉर्डिंग होते रहता है। तो इसमें क्या है, सबसे ज़्यादा आपको एम बी खर्च होगा, टी बी खर्च होगा, आपकी फ्रेम रेट ज़्यादा होगा, आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए। तो आजकल सबसे ज़्यादा जो भी कंपनी आता है तो को मोशन डिटेक्टर कैमरा सबसे ज़्यादा मतलब वो यूज़ किया जाता है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ आपको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ ताकि ऐसा कोई भी कंटेंट मैं आपके मतलब डालूँ अच्छे से तो आपकी मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाए। इसके लिए आप सब्सक्राइब बटन मतलब क्लिक कीजिए और जो बेल आइकन घंटी है उसमें ऑल कीजिए, ठीक है। अभी हमने क्या बताया था लास्ट में, हमने आपको एक चीज़ बताने के लिए बोल रहा था कि वो आपको मैं एक वेबसाइट बताऊंगा जिसके द्वारा जिसके द्वारा आप क्या करोगे, कोई भी आपने कहीं पे भी कैमरा इंस्टॉल कर रहे हो तो उस कंपनी के अकॉर्डिंगली आपने कितना कैमरा लगाना है, क्या हिसाब निकाब करने के लिए कितना दिन तक रिकॉर्डिंग चाहिए, ये सारे एक मतलब इसके कैमरा CCTV जो रिकॉर्डिंग कैलकुलेशन के लिए एक वेबसाइट आता है उसका नाम है W W dot C C T V calculator, ठीक है, डॉट नेट स्लैश देना है। इसके बाद आपको ई एन लिखना है, उसके बाद स्लैश देना है, इसके बाद आपको कैलकुलेटर लिखना है। तो मैं आपको स्क्रीनशॉट में भी दे दिया हूँ, आप ये देख लीजिए। आई होप इस वीडियो के ज़रिए आप कुछ ना कुछ सीखा होगा। और आपको मैं एक नेक्स्ट चीज़ बता देता हूँ कि आपको मैं बता रहा हूँ कि कोई भी साधारण या छोटा मोटा ऑफिस या घरों में ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन का रिकॉर्डिंग या एक महीने का रखता है। और कोई भी बड़े सोसाइटी जिसमें चालीस पचास कैमरा रहता है तो उसमें मैक्सिमम पैंतालीस दिन तक या लगभग नब्बे दिन तक रहता है। और कोई भी बड़ा बड़ा जो साइट होता है तो उसमें मैक्सिमम क्या होता है, तीन महीने तक रिकॉर्डिंग रखता है। तो अकॉर्डिंगली साइट के ऊपर डिपेंड करता है। और नेक्स्ट क्या है कि ये पांच बातों के आधार पर ही CCTV camera की रिकॉर्डिंग मतलब क्या होता है उसको कैलकुलेशन किया जाता है। तो आपको आई होप इस वीडियो के जरिए आपको डीपली समझ में आ गया होगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।